हेलो फ्रेंड्स, बेलकम तो आश्टड़ी विद मयंक, मैं हूँ आपका मयंक और आज ला रहा हूँ आपके लिए आई-एस प्रीलिंस परिच्छा 2019 के लिए करंट अफेर्स, यानि कि ये करंट अफेर्स का पूरा वीडियो है और ये करंट अफेर्स मैंने जलाई से लेकर अब तक जो भी गटना गटित होई है वो इसमें सामिल की है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और सेर भी कर दीजिए ताके ये अनलोग तक पहुंच जाए और ये वीडियो जो है पूरा हिंदी में रहने वाला है और आज है ह क्वाइन सी बुक होती है क्या मैथ पढ़ना पड़ता है आप बिलकुल भी गवडाएं ना बिलकुल भी कन्फूज ना हो मैं आपके लिए अपरेल से मई यानि अपरेल और मई के महीने दो महीने पूरे दो महीने डेडिकेट कर लूँगा सी से लिए और आप देखना है आ अपने आप में पाएंगे कि हमने कितना गेंड कर पाएं नोली तो आप बिलकुल टेंसन ना लें बिलकुल डॉंट बरी होगे आराम से पढ़ाई करें और साधी साथ आज हमारा यहां पर है सेकेंड है यानि इंडियन पॉलिटी का टेस्ट नंबर सेकेंड है यहां इसका टेस्ट नंबर टू है तो आप लोगों को यह चीज़ें पता चल रही है कहां यह तो कंटेंट अल्रेडी चैनल पर था तो आपको कही नहीं पर्ड़ने में कुछ लोगों को बहुत अच्छी प्रत्क्रियां भी आई है कि कुछ लोगों ने का सर यह तो हमारे लिए बहुत सभागी की बातर के हम आपसे जुड़ पाएं देगे ऐसा कुछ भी नहीं है यह एक म कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफियर्स देखे आज यहां पर कॉश्चन पर वन है निम्लेगित कतनों पर बिचार कीजिए यहां पर बताईए कौन से कतन जो हैं वो सही है पहला है यहां पर 36 सरकार बितर कड़का में एक बिस इस तरी जब बिवित्ता प्रदसन केंद इस्थावित करने जा रही है देखे पहला वाला कतन जो है वो गलत है पहली बात तो बितर कड़का जो उद्धान है बितर कड़का जो उद्धान है वो 36 गड़का में नहीं है बलकि उडिसा में ह तो उडिजा सरकार बितर कड़का में दंग माल के निकट एक बिस इस तरही जैब विवित्ता प्रस्टन केंद इस्थाबित करने जा रही है यानि बितर कड़का जो उद्ध्यानु है वो उडिजा में पड़ता है ना कि यह 36 गड़ में है तो पहला वाला कतन गलत है इस जैब विवित्ता प्रस्टन केंद द्वारा मगरमच्छों की सरचड और सम्रद जैब विवित्ता की रच्चा है तू किये गए प्रयासं को दिखायेगा तो इस परियोजना को एकिकरत तटीचित प्रबंदन परियोजना के तहत अनमोदित किया गया है इस परियोजना को जो अनमोदित किया गया है वो एकिकरत तटीचित प्रबंदन के तहत किया गया है जिसकी अनुमानित लागत जो है तीन करोड रुपए है यह तीन करोड रुपए लागत की परियोजना है यह वाली ठीक है और यहां परियोजोना जो है यांस तीसरा वाला option भी सही है यह परियोजोना जो है परेटकों को आकटित करने के साथ साथ लिए पर्यावर ध्यन केंद के रूप में भी होगी और बितर कड़का राजी के एक बैतरी जैब विविता होड़ी स्पोर्ट में से एक है जहां लगवग एक लाग परिटक पर्तबर्स आते हैं और हाली में यहाँ पर जो आने वाले परिटकों की संख्या में बड़ोत्तरी देखना को मिली है तो यह उड़ी सा में पढ़ता है बितर कड़का तो यहाँ पर सेकंड यानि C बाल आप्शन सही है तो यहाँ आंसर है C यानि केवल दो और तीन Q2 है आपका रेल मंत्रा लेक की डिजिटल स्क्रीन सेवा के संधर में नेमलेकित कतनों पर भिचार कीजिए यहाँ पर बताना है कौन से कतन जो है वो सही नहीं है ब्हारति रेल के गवरव साली अतीस्थ सेथ लोगों को रूब रूब कराने के लिए देश के 20 रेल्वेस स्क्रीन का संधर में बलके 22 रेल्वेस स्क्रीनों पर यहाँ पर जो है डिजिटल स्कीन का संचालन की आया है यानि कि देज के 22 इस्टेशनों पर डिजिटल स्कीन लगाई गई है और ये स्वधंता दिवस के अफ़सर पर इस्टीन स्थाबित की गई है तो पहला बाला गतन गलत है सेकेंड है यह पहल रेल्वे स्टेशनों पर क्विक रेस्पॉंस यानि क्यू आर कोड आधारित डिजिटल संग्राले बनाए जाने के प्रदान मंतरी के बिजन पर आधारित है देखें यह बिल्कु सही है कि यह जो इस तरह का जो है यह पहल जो है रेल्वे स्टेशनों पर क हावडा, सियालधा, जैपुर, आगरा, छावनी, कोयंबर टूर, लखनवु, वराणसी और अन रेल्वे स्टेशनों पर लगाए गए हैं। इसके अलावा, रेल्वे की बरासत को रसाने वाले QR कोड आधारत पोश्टर भी इन रेल्वे स्टेशनों पर लगाए गए हैं। तो ये भी आप याद रहें। देखेंगे यहां पर सेकिंड वाला option सही है, पहला वाला option गलत हैं लेकिन है पूचा यग गया है कौन सा कतन सही नहीं है। केवल पहला वाला कतन जो है वो सही नहीं है तो answer है A, केवल A कतन सही नहीं है। Q3 हाल ही में किस इस्थान पर भारत के पहले राष्ट्रिय वनिजीव आनुवांसिक संसादन बैंक का उद्गाटन किया गया हाल ही में राष्ट्रिय वनिजीव आनुवांसिक संसादन बैंक का उद्गाटन हैदराबाद तेलंगा नामे Cellular Molecular Biology यानि CCMB परयोकसाला के दोरा किया गया इसस्तापित किया गया है कहां पर किया गया है हैदराबाद में ठीक है तो यहां आनुवांसिक संसादन बैंक है जहां आनुवांसिक सामिग्री को भावी पीडी के लिए संग्रीद किया जाएगा और इसका उद्देश से जो है वो इसका मुक्य उद्देश से जो है लुप्त प्राय और सरच्छत किया जाने वाले जानवरों को सरच्छत प्रदान करना है यहाँ पर उतक, शुक्राणू, अंडे और भूड आनुवांसिक सामेगरी जैसे DNA, RNA का विवस्तित संग्रे और सरच्छत रहेगा यहाँ पर और यहाँ बैंक आनुवांसिक संसादनों को सरच्छत करने के लिए अत्यादनिक उपकरणों से लेस भी है जिसका परियोग पसु यहाँ नमर फोर है आपका अमेरिका ने वर्स 2020 तक अमेर की अंतरिक्षबल का निर्मार करने की गोशना की है यह बहुत इंपोटेंट है यह कहीं पूछा जाएगा रोप्स आपसे किस देश ने अंतरिक्षबल यानि इस पे स्पूर्स अब तक आपने सुने होंगे यानि ठल सेना जल सेना बायू सेना इसके पारें इससे पारें सुना लेकिन अमेरिका निरमाद करने युर्चना बना रही है ऑर सेना का इस पे स्पोर्स के बारे में दिखाया गया है। देखें ये कुछ आपकी कोर्स से लेटेड़ मूवी है नहीं हैं एक एंटर्टेनिंग मूवी हैं तो आप किवल देख सकते हैं एंटर्टेन के लिए ठीक है। तो ये 2020 तक गढ़ित करने का गोशना की है यहां पर पताना है कौन से कतन इसके बारे में सही हैं। सही हैं सैकिंड है अंतरिच बल में तीन इकाईयां सामिल होगी। ये जहां साइक है यहां जापे एंटर्ट ψम्बल की तीसरी इकाई करे देखें तीसरा वाला खतन गलत है। जो तीसरी एकाई जो होगी यानि कि अंत्रिक्ष यानि इस्पेश डव्लमेंट एजेंसी जो होगी नई प्रद्वक्त की पहचान व विकास का कारी करेगी ये तीसरी एकाई नहीं होगी तीसरी एकाई जो होगी वो इस्पेस ऑप्रिशन फोर्स है जिसका गठन नेताओं और और पहला मैंने बताया था इस पेस कमांड का नेत्रत्त वाला तो यह आंसर है एक केवल एक और दो क्वेशन नमर फाइव है आपका हाल ही में यहां पर नावाज द्वारा जारी किये गए अखिल भारती बित्ती शमावेशन सरेक्षड यानि कि All India Financial Inclusion Survey NAFIS के संदर में निम्लिक कत्रों पर विचार कीजिए यहां पर बताना है कौन से कत्रों सही नहीं है यानि गलत कत्रों बत देखें नावाज की फिल्फॉर्म होती है National Bank for Agriculture and Rural Development ठीक है तो इसके तोरा बित्ती समावेशन सर्विच्ड के अनुसार प्रस्यत किया गया है ठीक है तो पहला वाला कत्रों बिल्कु सही है और यह अपनी तरह का पहला सर्विच्ड है ठीक है इस सर्विच्ड के अनुसार 98% से अधिक ग्रामीट परवारों के पास बैंक खाते हैं देखें पहला वाला उप्सन गलत है इस सर्विच्ड के पाया गया कि इस सर्विच्ड मैंने नावाज ने पाया कि 88% से अधिक नहीं बलकि 88% से अधिक ग्रामीट परवारों के पास बैंक खाते हैं लेकिन पहलूओं को सामल किया गया जेके साथ में रड़, बचत, निवेस और जो है पैंसनWow के सभी पहलूओं को का सामल किया गया तो दोस्तों यहां बस दूसरा तीसरा orange खतंगलत है तो यहांं आंसर बी केवल दो और तीन कतल सही नहीं है question number six है आपका हाली में इस राजी सरकार द्वारा देश के पहले blockchain जिला launch करने हे तू यानि देश का पहला जो है blockchain जिला launch करने हे तू tech mehendra, nucleus vision और 1101 foundation के साथ ग्यापन पर हस्ताचत किये गए हैं देखे हाली में तेलंगाना सरकार ने यानि हाली में तेलंगाना सरकार ने भारत का पहला blockchain जिला launch करने हे तू tech mehendra, nucleus vision और 1101 foundation के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताचर किये हैं देखे blockchain जिला blockchain उत्रश्टता का एक ऐसा क्रेंद होगा जो भारत के blockchain startup वा company के विकास को प्रोसान प्रदान करेगा ठीक है इस समझोते के तेथ blockchain प्रोद्धोकिकी के विकास के लिए पूरा प्रतंत प्रदान किया जाएगा यहीं पूरा system प्रतान के दिया जाएगा और सरकार के साथ करार करने वाली कमपनिया ब्लोक्चेन जिले के प्रमुक संस्थापक साज़ेदार के रूप में काम करेंगी तो यहां answer है छटे में का एक यह तेलंगा रहा है ऐसा राज्य इसने पहला ब्लोक्चेन जिला गुसित किया है ठीक है कुशन नमर्स सेवन है जायंट मीटर वेव रेडियो टेलिस्कोप यानि जायंट मीटर वेव रेडियो टेलिस्कोप के संदर में निमलिक कदरों पर बिचार कीजिए यहां पर बताईए कौन से कदर सही है यानि जी एम आर्टी जायंट मीटर वेव रेडियो टेलिस्कोप GMRT से सौट में बोलती है पहला है यह 25 किलो मीटर के छेत्र में फैली 30 परवलियाकार यानि परवलियाकार यानि प्रत्यक दुर्विन का ब्यास लगवा 42 मीटर है कि एक संखला है जो सभी दिसाओं में फैली सकती है तो पहला वाला कतन यहाँ पर बिल्कु सही है और सेकंड है इसकी प्रमक बिजिस्ता यह है कि इसे भारती बैग्यानिकों को दौरा भारत में तयार किया गया है देखे सेकंड वाला कतन जो है कि GMRT जो है कि GMRT को भारती बैग्यानिक और इंजिनियरों के द्वारा बिग्यान के बुनियादी शित्रों में किये गए सबसे चनोधी पूर प्रयोगात्मक कारियों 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 के एक है यह सेंटर फोर रेडियो एस्ट्रो फिजिक्स के द्वारा किया जाता है जो कि टाटा मुल्वूद अनसंदान के टाटा इस्टिटूट ऑफ फंडामेंटर रिसाज का एक हिस्सा है और यह जो है पुड़े सहर से असी किलोमेटर उत्तर में इस्थित खोडार नामक इस्थान पर इस्थाबित की गई है तो तीसरा वाला गतन यहां भी सही है तो यह आंसर है डी यानि एक दो और तीन क्रेशन नमर एट है आपका निमनेगर कतनों पर विचार कीजिए यह पर बताइए कौन से कतन सही है पहला है नाइट्रोजन सबसे प्रचुर मात्रा में उपलप्द है किन्तो है 99% से अधिक आणविक नाइट्रोजन या एंट्टू के रूप में होता है जिसका उपयोग नाइट्रोजन सबसे प्रचुर मात्रा में उपलप्द है किन्तो है 99% से अधिक आणविक नाइट्रोजन या एंट्टू के रूप में होता है जिसका उपयोग ज्यादा तर जीवोग के द्वारा नहीं किया जा सकता है तो पहला बाला गतन यहाँ पे बिलकुश सही है अधिकान से जीविद जीव केबल प्रत्क्रिया सील नाइट्रोजन का प्रयोग कर सकते है और इसमें अमोनिया अमोनियम नाइट्रोजन आकसाइड नाइट्रिक एसिट नाइट्रस आकसाइड और नाइट्रेट एम यूरिया अमाइन प्रोटीन तदा न्यूकिलिक एसिड जैसे जैविक योगिक सामिल है देखें सेकेंड वाला कतन भी सही है कि इसमें जो है जो प्रत्करियासील नाइट्रोजन है इसमें अमोनिया, अमोनियम नाइट्रोजन आकसाइड जो है नाइट्रिक एसेट, नाइट्रस अकसाइट, नाइट्रेट एमयूरिया, अमाइन, प्रोटीन और न्यूकिलिक एसेट जैसे जैविक योगे सामेल होते हैं जीवन के लिए जरूरी पांच प्रोटीन तत्तों में से एक है यह आप जान लीजिए और प्रत्कृषिया सील नाइट्रोजन है इसकी अबूत्पूर बद्दी ने दुनिया वरके के लोगों और प्राज्टित कंत्र को बुरी तरह से प्रहावित किया है यानि कि आपका जो प्रत्कृषिया सील नाइट्रोजन जो है इसने क्या किया है कि इसकी जो है बढ़ती जारी से इसका जो रेशियो है पाताबर में इसका अनुपात है वो बढ़ता जा रहा है तो यह कही ना कहीं यह 15 तंद्र को एक बहुती बुरा यानिए बहुत बुर करण और जया विवित्ता को नुक्सान यहां पर हो रहा है और इसके लाबा यह है नाइट्रस ऑक्साइड के रूप में एक ग्रीन हाउस गैस नाइट्रोजन ग्लोबल वार्मिंग और स्ट्रेटो स्पेरिक ओजौन रिक्तिकर्ड में भी यह यह योगदान प्रदान देता है तो यह दोनो ही कतन सही है तो यह आंसर है C यह यह एक और दो दोनो जयाएक और दो कतन दोनो नई आई ने हाल ही में नैपाल-India Think Tank Sinkhar Sambhilant 2018 का आयोजन कहां किया गिया लेकिë नैपाल-India Think Tank Sinkhar Sambhilant 2018 का आयोजन संयोक तुरूप से Asian Institute of Diplomacy and International Affairs तथा नहरू मेमोरियल म्यूजयम लावेरी दोरा 31 तुलाई 2018 को पहली बार काठ मांडू नैपाल में किया गिया और इस संबोलिलन का आयोजन जो था दोनों देशों के बीच अधिका अधिक सहयोग तथा ज्यान साजा करने के साथ साथ नीद निर्माड के बीच अंतराल को कम करने के लिए भी किया गया इसका ठीक है तो आंसर है नमे का C क्वेशन नमर्ट 10 है बैस्ट्रिक जीवन चमता सूचकांक 2018 के संदर में नेमनेकत कतनों पर विचाल कीजिए यहां पर बताना है कौन से कतन सही है यानिक सही कतन आपर बताने है पहला है वर्स 2018 के सूचकांक में और्स्ट्रिया की राज़ानी बियना को प्रतम इस्थान हासि हुआ है देखे पहला वाला कतन बिल्कु सही है को और तरह पहले वर्स इस सूचकांक में मेलवर्ण सीड्स इस्थान पर था देखे बर्स 2018 में सूचकांक में जो आउस्ट्रिया की राज़ानी बियना है इसे प्रतम इस्थान हासिल हुआ है लेकिन लाश्ट वार जो जीवन चमता सूचकांक है तो ये जो सूचकांक है इकोनोमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वार जारी किया जाता है ठीक है तो ये सेकंड माला कतन गलत है इस सूचकांक में भारती रायधानी दिल्ली को एकसो बारे मा और मुंबई को इस्तान पराप्त हुआ है देखे और मैंने कल एक बताया था एक जो है इस स्थान प्रापत हुद ये इसने कमेंट में आपको बताना है ठीक है और सूचकांग अच स ez सहर जो है वह बीनड वर्ण ऐसाका पैंक वर्टो ट्टो कोपेंहेंगर और एड़ी हैं ठीक है और सीरिया की रायधानी जो दमिस्क है इस वर्स भी सूचकांगवा सबसे नीचे है जबके बंगलादेश की रायधानी ढाका को नीचे से दूसरे स्थान पर और करांची जो है यानिकि पाकिस्तान की रायधानी जो है पाकिस्तान का करांची है वो चौथा सबसे खरा तो दोस्तों आज का वारा रिमीजन का पोर्शन है भार्ति सम्मिधान एवा राजविवस्ता के अंतरकर्ट संग एवं उसका राजशेत्र प्रस्तावना नागरिक्ता एवं मूल अधिकार देखें यह जो वीडियो है यानि पॉलिटी के मैंने सारी वीडियो जो बनाए है व इसे अगर आपने एम लक्ष्मी कादी किताब को नहीं पड़ा तो यकीन मानी आप यूपसी कभी नहीं निकाल पाएंगे ठीक है तो इस वीडियो को कभी मिस ना करें सेकिंड वाले वीडियो को इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा नीचे तो आप इस वीडियो लिंक पर जाएं वीडियो को पूरा देखें और अपनी प्रत्क्रियां इस पर दें आपने इसमें कितना सीखा आप कितनी आपकी नॉलिज पहले से थी आपको कितना परिमारेजन हुआ नॉलिज में ये सब आप कमेंट बोगे बताएं ठीक है तो आज हमारा इस वीडियो को पुड़ा देखें तो आज के लिए अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए ने पसंद है डिसलाइक क्यों किया है कमेंट उसका जरू बताएं साथ ही साथ आप वीडियो को से यही रिक्रेस्ट करता हूं कि जादा से जादा लोग हो तो आप वीडियो झाल